इलवाडा में महाकर्फियों के दूसरे दिन जहां एक मरीज की रिपोर्ट पॉजिटिव आने की बाद मरीजों की संख्या बढ़कर 27 हो गई है तो वहीं कई मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आने की बाद प्रशासन ने राहत की सास भी ली आपको बतादे की कल 17 मरीजों में से 9 को डिस्चारज किया गया है और आज 4 और मरीजों को डिस्चारज किया गया महाकर्फियों के दूसरे दिन भी लोग अपने घरों में ही रहे इस पर पॉलिस प्रशासन भी पूरी तरीके से मुस्तैद दिखाई दिया Medical College की प्राचारिय डॉक्टर राजन नंदा ने कहा कि अभी तक तबलीगी समाज के 33 व्यक्ति सामने आए हैं चुनकी कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आई है इन्हें के साथ आज एक कोरोना पॉजिटिव मरीज की राइला में पुष्टी हुई है